फ्रेंड्स, मैं हूँ अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ कुछ नया आलू pudina puri. दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत परफेक्ट है, बहुत Tasty है, बहुत हेल्दी है। तो आइए देखते हैं ऐसे tasty healthy puri के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। पुदीना एक कटोरी, एक आलू, इसको उबाल के छिलका उतार के खींच लूँगी। हरी मिर्च, अदरक और लहसुन, इनको मैं ग्राइंड कर लूँगी। उसके बाद एक कटोरी गेहूं का आटा, आधी कटोरी सूजी, कलौंजी हाफ स्पून, हल्दी हाफ स्पून, हाफ स्पून जीरा, हाफ स्पून अजवाइन, कूटी लाल मिर्च, तिल्ली एक स्पून है, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट है और ऑयल। सबसे पहले मैं पुदीना, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक इनको ग्राइंड करके पेस्ट कर लूँगी। आलू को उबाल के छिलका उतार के इसको खींच लूँगी। मैंने लिया एक बर्तन, उसमें डाला गेहूं का आटा। गेहूं का आटा एक कटोरी है और आधी कटोरी सूजी। सूजी डालने से पूरियाँ क्रिस्पी बनती हैं। अब बारी बारी से मैं इसमें डालूँगी सारी चीज़। मैं डाल रही हूँ आलू जिसको उबाल के मैंने खींच लिया था। उसके बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च, पुदीना, अदरक, लहसुन का पेस्ट। ये हमें ग्राइंड करके डालना है। उसके बाद अजवाइन को मैं क्रश करके डाल रही हूँ। अजवाइन ऑयली फूड में डालने से डाइजेशन अच्छा होता है। डाला है जीरा। जीरा के बाद अब मैं उसमें डाल रही हूँ एक स्पून तिल्ली। तिल्ली के बाद हल्दी, हल्दी के बाद कलौंजी। अब मैं डाल रही हूँ नमक। उसके बाद चिली फ्लेक्स। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। ये चिली फ्लेक्स आप सूखी लाल मिर्च को भी कूट के कर सकते हैं। अब मैं इसको हाथ से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसमें पानी बहुत कम लगता है। अब मैंने डाला है दो स्पून ऑयल। डाल के एकदम इसको सॉफ्ट गूँथूँगी। आटा हमारा बहुत ज़्यादा गीला नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा कड़क रहना चाहिए, सख्त रहना चाहिए ताकि पूरियाँ आसानी से बेल सके। अब मैं इसको 20 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। 20 मिनट बाद हम बनाएंगे इसकी पूरियाँ। 20 मिनट हो गया है, आटा एकदम परफेक्ट है, आप देख सकते हैं। अब मैं इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना लूँगी। आप जिस साइज़ की आपको पूड़ी बनाना उस साइज़ की बना लेना। अब मैंने सारी लोइयाँ बना ली है। अब मैं इसका बना रही हूँ पूरी। मैं थोड़ा सा तेल लगा के इसको बेल रही हूँ। आप चाहो तो सूखा आटा भी लगा सकते हो। आलू और पुदीना, इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया है, बहुत Tasty भी है। अगर आप नॉर्मल पूरी बना के बोर हो गया तो इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही Tasty लगेगा। अब सारी पूरियाँ तल गई है। मैंने तेल गर्म होने रख दिया है। मैं तेल गर्म है कि नहीं चेक कर रही हूँ। अब तेल गर्म हो गया, मैं तल लूँगी। पूड़ियाँ तलते समय गैस का फ्लेम ना ही हाई होना चाहिए ना ही स्लो होना चाहिए, मीडियम हाई फ्लेम पे ही हमें पूड़ियों को तलना है। अभी पूड़ी तल रही है। पूड़ी का कलर आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया है, साथ ही बहुत Tasty भी है क्योंकि हमने पुदीना ग्रीन चिल्ली को ग्राइंड करके डाल लिया था। यहाँ पे मैंने आटा और सूजी यूज़ किया। सूजी की जगह आप चाहो तो बेसन भी डाल सकते हो। और आलू मैंने इसलिए डाला है ताकि इसका टेस्ट और बढ़ जाए। चाहो अगर आप आलू नहीं डालना चाहो तो स्किप कर सकते हो। सिर्फ पुदीना और आटे की पूरी भी बहुत अच्छी लगती है। पुड़िया बन गई है, मैं इसको निकाल ले रही हूँ। निकाल के मैं एक बार और आपको पूड़ी तल के दिखाऊंगी। ये पुड़िया बहुत ही Tasty है। ये बच्चों के lunch box, tiffin, journey, tea time snacks, brekfast, lunch, dinner, किसी के लिए भी बनाओ, बहुत Tasty लगता है। और कॉम्बिनेशन में दही या अचार, वो नहीं भी है तो चाय के साथ भी ये बहुत अच्छा लगता है। मैंने यहाँ पे दही और अचार के साथ सर्व किया है। तो आप भी ये Tasty healthy puri बनाइए और बताइए कैसा लगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.